दोस्तों जैसे कि मैंने आपको कल बताया था कि लाइक आप अगर TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन करेंगे तो आपको ऐसा प्रॉफिट देखने को मिलेगा, और मैंने आपको क्लियरिटी के साथ ये बताया था कि लाइक एक्सपायरी पे मैंने कोई चार्ट नहीं दिया, लेकिन कल मैं बहुत कंफर्म चार्ट दूंगा। तो आप देख सकते हैं आज का चार्ट। तो आप देख सकते हैं मैंने आपको क्या बताया था, चालीस सात सौ सत्तर का लेवल टच होगा नौ बज के ग्यारह मिनट में हमने बताया था, चौदह मिनट में आप देख सकते हैं चौदह मिनट में मैंने बताया था। ये तकरीबन तकरीबन आप ये मान सकते हैं कि एक सौ बीस पॉइंट ओपनिंग के बाद, और उसके बाद देखिएगा क्लियरिटी आपको मैं दिखाना चाहता हूँ, केवल नौ मिनट में एक सौ सत्तर पॉइंट, ये देखिएगा चालीस आठ सौ का लेवल आपको देखने को मिल रहा है और उसके बाद आपको ये प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो अगर आप ये मिस नहीं करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा TELEGRAM CHANNEL जो कि एकदम फ्री है, क्योंकि आप आगे अपकमिंग डेज में अगर आप मिस करते हैं तो ये प्रॉफिट भी आप मिस कर देंगे। तो दोस्तों बात करेंगे आज, देखिएगा पूरी तरीके से टर्न अराउंड आया है पिछले दो दिनों में, आपको बताया भी गया था, कल मैंने एनालिसिस भी प्रोवाइड किया था। आज आपने देखा कम से कम एक हज़ार पॉइंट आपने Nifty बैंक में देखे। तो वो कैसे पॉसिबल हो पाए जब आपको वो एनालिसिस बताया गया था कि लगातार जब दो महीने तीन महीने मार्केट गिर जाता है तो नेक्स्ट फर्दर मंथ में आपको रिटर्न देखने को मिलते हैं। इसके अलावा भी मैंने बताया था कि बाउंस बैक आने वाला है, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अडानी जी को भी काफ़ी अच्छी फंडिंग मिल चुकी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो आपको पता है कि जितना ज़्यादा समय बीतेगा, जितना ज़्यादा अडानी जी के स्टॉक पे बर्डन कम होगा, उतना ज़्यादा मार्केट को कॉन्फिडेंस आएगा। तो अब फिर से देखिएगा स्टार इन्वेस्टर राजीव जैन जी ने देखिएगा अडानी जी के कंपनी पर, अडानी जी के एम्पायर पे बेट करी है, और बेट बहुत बड़ी है, one point nine billion dollar की है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर आगे चल के इसी तरीके से चीज़ें बेटर होने लगी, जैसे कि आपने देखा कि अडानी इंटरप्राइजेस चालीस परसेंट भागा है पिछले तीन दिनों में, तो आप समझ सकते हैं कि मार्केट को बहुत बड़ा मार्केट को आपको बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे emerging market investing is betting one point nine billion on Gautam Adani's empire in the most significant show of support from the major money manager since a short seller report looped one forty billion dollar. तो आपको पता है कि धीरे-धीरे क्लैरिफिकेशंस आ रहे हैं, धीरे-धीरे देखिएगा जस्टिफिकेशंस आ रहे हैं, और जैसे-जैसे अडानी के स्टॉक्स में देखिएगा फिर से तेज़ी देखने को मिलेगी और इनको फंडिंग मिलना शुरू हो जाएगी। लाइक इनको अगर डेप्ट मिलना शुरू हो जाते हैं, फंडिंग मिलना शुरू हो जाते हैं, अपने प्री पेमेंट्स कर देते हैं, जो इंस्टॉलमेंट्स इनको देनी है, तो आप समझ लीजिएगा कि पूरे के पूरे बाज़ार के लिए इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। तो ये केवल एक इनिशिएटिव है। तो इस पे देखिएगा 40% तक का मूव देखने को मिला है अडानी के स्टॉक्स में। तो आप समझ सकते हैं मार्केट में तो स्टॉक में मूव बनना ही था और वो आपको देखने को मिल रहा है। अब दूसरा बड़ा अपडेट देखिएगा आने वाले हफ्ते में जो आने वाला है, जिस पे आपका फोकस रहना चाहिए और कोई भी इवेंट मिस मत करिएगा अगले आने वाले दो दिनों में, क्योंकि आपको लगातार फोकस करा के हमने बताया था कि मार्केट में टर्न अराउंड बाउंस बैक आने वाला है। आज भी आपको देखिएगा क्लियरिटी से ये नहीं बताया गया कि अप ट्रेंड डाउन ट्रेंड, आपको एग्जैक्टली बता दिया गया कि 14 मिनट में ये रेजिस्टेंस टच होगा, टच के बाद आपको पता है कि अच्छा अप ट्रेंड आएगा। तो वहाँ पे भी आपने देखा कि काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। तो नेक्स्ट पहला इवेंट होगा अगले हफ्ते का कि इंडिया के सुप्रीम कोर्ट ने एक पैनल देखिएगा बनाया है टू इन्वेस्टिगेट अडानी एलिगेशंस। तो आपको पता है कि तीन जगह से रिपोर्ट आनी है, एक तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आनी है, एक सेबी की तरफ से आनी है और एक देखिएगा यूएस में जो देखिएगा इनका केस चल रहा है वहाँ से आनी है। ये जैसे जैसे क्लियरिटी आती जाएगी, जैसे जैसे इनको क्लीन चिट मिलती जाएगी, वैसे वैसे stock market में भी मोमेंटम आता चला जाएगा। क्योंकि आपको पता है कि अभी तक एज सच किसी भी बड़े रेगुलेटर ने, चाहे आप आरबीआई को ले लीजिए, आरबीआई ने हफ्ते हफ्ते में कहा है कि इनके जो भी डेप्थ हैं उनका हम रिव्यू करेंगे। तो अभी वहाँ से भी इतना कुछ करने के बाद भी अगर आप देखेंगे तो बैंक ऑफ बड़ौदा के सीईओ ने कहा था कि देखिएगा हम और लेंडिंग प्रोवाइड कर सकते हैं इनको, और एसबीआई तो ऑलरेडी कह रहा है कि हमें कोई दिक्कत नहीं है, एलआईसी भी हमें कह रहा है कि कोई दिक्कत नहीं है। तो आप समझ सकते हैं किसी भी रेगुलेटर की तरफ से अडानी जी को लेकर कोई भी बैड न्यूज़ अभी तक नहीं आई है। अब जैसे जैसे और क्लियरिटी आएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं कि पूरा पैनल बनाया गया है रेगुलेटरी फेलियर का कि किस तरीके से क्या हुआ जिस कारण से अडानी जी की इतनी ज़्यादा वेल्थ डिस्ट्रॉय हो गई। और यहाँ पे highest court directed six member panel to investigate, छः लोगों की कमेटी बनाई गई है और ये देखिएगा जांच करेगी। अब धीरे धीरे अगर यहाँ से चीज़ें बदलते हुए देखने को मिलेंगी तो अडानी के स्टॉक्स में भी आपको परिवर्तन आता हुआ देखने को मिलेगा। और आप देख सकते हैं कि अगर बस इतना होने लगे कि दो चार लोग यहाँ पे फंडिंग करना शुरू कर दें, जैसे कि आज आपने अपडेट देखी, वैसे अगर अगर होने लगे तो आप समझ सकते हैं फिर ये तेज़ी नहीं रुकेगी। तो आप यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि BankNifty में इतनी ज़्यादा तेज़ी का कारण, और अगले हफ्ते भी मैं बोलूँगा कि अगर मान लीजिए दस परसेंट का लोअर सर्किट भी लग जाता है अडानी के स्टॉक में, तो आपको समझ लेना है कि फिर अगला मूव BankNifty का क्या होगा। और अगर अपर सर्किट बरकरार रहता है तो आप समझ लीजिए रिदम भी बरकरार रहेगा। तो अडानी इंटरप्राइजेस ने देखिएगा चालीस परसेंट के रिटर्न दिए हैं पिछले तीन दिनों में। इसके अलावा अडानी पोर्ट ने तो देखिएगा अपना लो टच करने के बाद एक शानदार मोमेंटम दिया है, शानदार मोमेंटम, चूँकि यहाँ पे बिजनेस मॉडल में कोई दिक्कत नहीं है, इतने बड़े बड़े प्रॉफिट कर रहे हैं तो आप समझ सकते हैं क्वालिटी बिजनेस है और इन बिजनेस में कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। तो आप देख सकते हैं तकरीबन तकरीबन चार सौ रुपये का लो बना था और वहाँ से स्टॉक तीन सौ रुपये के अभाव के आसपास भी आज टच होते हुए देखने को मिला। तो अप्रॉक्स अगर आप देखेंगे तो 75% के रिटर्न बना के दे चुका है ये स्टॉक। इसके अलावा अडानी के और स्टॉक अगर आप देखेंगे, अडानी पावर 18% का जंप देखने को मिला। और अगर आप देखेंगे अडानी ग्रीन जो लगातार लोअर सर्किट पे था, 21% भाग चुका है पिछले पाँच दिनों में। तो ओवरऑल ये जितनी भी अपडेट्स हैं ये मार्केट के फेवर में हैं। अब आपको देखना है सुप्रीम कोर्ट का आउटकम क्या आता है, सुप्रीम कोर्ट के इन्वेस्टिगेशन का, सेबी की रिपोर्ट का, सरकार की रिपोर्ट का आउटकम क्या आता है। वहाँ पे जैसा आउटकम आएगा वैसे ही BankNifty की परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। तो फोकस करिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.